सबसे ज़्यादा इनिशिएटिव पता कौन ले रहा है इस वक्त? Modi ले रहा है।
आमिर सरफराज उर्फ तांबा को लाहौर में उसके घर में घुसकर मार डाला गया।
India वाले वो उनमें हर चीज़ पाई जाती है, ईमानदारी हर बात उनमें पाई जाती है।
पाकिस्तान है ना, पाकिस्तान कितनी बड़ी ताकत था। पाकिस्तान तो भाई दूसरे लोगों को, ये जर्मनी और दूसरे मुल्कों को कर्ज देता था।
पाकिस्तान की प्रोग्रेस बढ़ने के बजाय दिन ब दिन कम होती जा रही है और मुझे लगता है कि ऐसा अगर हम लोग कंपैरिजन करें तो India हमसे ज़्यादा बेहतर है।
हमारी ट्रेजेडी ये है, हमारा मसला ये है कि हमारा जो पाकिस्तान है उसके अंदर कौम परस्त लोग
कि जनाब इस तरह के वाकयात हो रहे हैं कि जिसमें ये जो है घर घर घुस के मारा जा रहा है और ये तो गैर मुल्की एजेंसियां हैं, रा की साजिश।
सब नहीं है, हिंदुइज्म भी है, क्रिश्चियन भी गैर मुस्लिम, वो सारे मिल जाते, अच्छा,
मुस्लिम है ना, वो एक ही है, सब एक ही हैं। जो सारी दुनिया की तरफ, मुसलमान एक तरफ, ये कन्फर्म।
वजह क्या है, वजह क्या है? पूरी दुनिया के लोग मुसलमानों के खिलाफ क्यों?
इसलिए है कि हमारा जो अमन तरीकाकार है वो गलत है। हम झूठ बूट बोलते हैं, नाइंसाफ़ी करते हैं, धोखा करते हैं, बदनाम हो रहे हैं।
को वीजा पकड़ा दूं ना, आप भी निकल जाएंगी।
निकलना है, <laughs> मैंने इसी साल निकलना है।
इंशाअल्लाह अनकरीब जब मुजाहिदीन गज़वा हिंद में जाएंगे, गज़वा हिंद लड़ेंगे और इसी नरेंद्र Modi को इंशाअल्लाह लोहे की बेड़ियों में जकड़ कर लाएंगे।
नमस्कार, आपका स्वागत है हमारी एक और नई रिएक्शन वीडियो में। आज की इस वीडियो में ना हम देखने वाले हैं कि पाकिस्तान की पब्लिक में चर्चा की जा रही है कि जिस प्रकार के काम प्राइम मिनिस्टर Modi ji भारत के अंदर कर रहे हैं वैसा तो पाकिस्तानी सोच भी नहीं सकते हैं और पाकिस्तान के अंदर कोई ऐसा नेता है भी नहीं जो पाकिस्तानियों के लिए उस प्रकार के काम कर सके। दूसरी खबर इसी वीडियो में हम देखेंगे कि सरबजीत सिंह का जो कातिल था पाकिस्तान की जेल में सरबजीत सिंह का जो हत्या की गई, उस आदमी को घर में घुसकर कुछ अज्ञात लोगों ने जो है ना ठोक दिया है। तो ये दोनों खबरें इस वीडियो में डिस्कस होने वाली है, तो वीडियो पूरी देखना, लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
India जो है ना पाकिस्तान से मेरा नहीं ख्याल है बहुत 10 गुना ज़्यादा बड़ी प्रोग्रेस में जा रहा है और हर फील्ड में, ये नहीं है कि किसी एक रिन्यूएबल एनर्जी में चले जाएं, डिफेंस में चले जाएं, एजुकेशन पे चले जाएं, आप बड़े जितने भी बड़ी आप इंटरनेशनल लेवल पे जो उनके लोग हैं वो आपको इंडियन ही ज़्यादा मिलेंगे। तो पाकिस्तान की प्रोग्रेस एज सच इस सेंस के अंदर तो कोई ऐसी बड़ी प्रोग्रेस नज़र नहीं आ रही और ये उस वक्त तक पॉसिबिलिटी नहीं हो सकती जब तक आप अपने, मेरा सबसे ज़्यादा जो मैं बात करूँगा वो आपके जो लोग हैं, हमारे जो बड़े हैं, जब तक वो हमें कुछ इस तरह की चीज़ नहीं बताएंगे या उसकी तरफ अपने कदम नहीं उठाएंगे, प्रोग्रेस नहीं हो सकती।
सर, भारत अपना जज्बा तो बॉर्डर के करीब भी तरक्की करके दिखा रहा है, अभी क्या बोलते हैं आप? हम लोग हमेशा ढिंडोरा पीटते आए हैं अपने एटम बम का, अपने जज्बे का, जबकि तरक्की वाला जज्बा तो वो दिखा रहे हैं।
बात यह है कि एटम बम समथिंग एल्स, एटम बम तो हमारे अपने डिफेंस की बात कर रहे हैं ना हम, कि हमने अपनी सॉवरेनिटी के और उसके ऊपर हमने कोई कंप्रोमाइज़ नहीं किया, लेकिन दुनिया तो इससे नहीं चलती कि आपने एटम बम रख लिया है तो इसका ये मतलब हो गया कि जी पाकिस्तान चलना शुरू हो गया या उसकी प्रोग्रेस ऊपर जाना शुरू हो गई। ये एटम बम तो हमने अपनी सेफ्टी के लिए रखा हुआ है ताकि हमें कोई और थ्रेट ना दिखाए। तो इसका यह मतलब नहीं है कि हमने एटम बम रखा है तो हम बहुत ऊपर जा रहे हैं। ऊपर जाने के लिए आपको सिविल सॉवरेनिटी की बहुत बड़ी सख्त ज़रूरत है पाकिस्तान के अंदर। जब तक सिविल अदारे और सिविल गवर्नमेंट्स और इस तरह के लोग जब तक आगे नहीं आएंगे और इसके ऊपर आपके जब आपकी क्या पार्लियामेंट्स इसके ऊपर बात नहीं करेगी और इनिशिएटिव नहीं लेगी। सबसे ज़्यादा इनिशिएटिव पता कौन ले रहा है इस वक्त? Modi ले रहा है। Modi वज़ीर आज़म है पाकिस्तान है और इंडिया है, इंडिया का पाकिस्तान। वो जब खुद इनिशिएटिव ले रहा है तो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म जब तक इनिशिएटिव नहीं लेगा तो किस तरह पाकिस्तान आगे बढ़ेगा?
वो क्या इनिशिएटिव ले रहे हैं?
Modi के इनिशिएटिव जो है अगर उस पर बात करेंगे तो खैर वो तो एक इंडियन कंट्री की बात आप मुझसे पूछ रहे हैं। Modi इनिशिएटिव ले रहा है अपनी सिविल लोगों को और अपनी दूसरी चीज़ों के ऊपर उनको ऊपर लेके आ रहा है। बहुत सारे आप उसकी टीवी पे आप लोग ज़्यादा जानते होंगे मुझसे, वो क्या करते हैं, सेमिनार्स कर रहा है, वर्कशॉप्स कर रहा है, लोगों में मिल रहा है, पूछ रहा है कि क्या करना है क्या नहीं करना है, किस तरफ जाएं किस तरफ ना जाएं। तो इस वजह से इंडिया ऊपर जा रहा है कि वो अपने लोगों को प्रमोट कर रहा है इन the sense of के एजुकेशन में बहुत आगे है इंडिया। और दूसरी बात, अगर आप सब्सिडी के ऊपर भी जाएंगे तो इंडिया की गवर्नमेंट सब्सिडी के अंदर भी हमसे बहुत आगे है। वहाँ आपको आप उनकी जो हमारी कमोडिटी प्राइसेस हैं, जो हमारी ग्रोसरी की प्राइसेस हैं, उसी को कंपेयर करके देख लेना। हमारा जो सबसे निचला लेवल है वो यही है कि हमारी जो ग्रोसरी प्राइसेस है उसी से हम कंपेयर करते हैं कि जी पाकिस्तान कितना खुशहाल है। तो आपको पता चल गया कि वहाँ की प्राइसेस देख लें और यहाँ की प्राइसेस देख लें, 350 रुपये किलो आप यहाँ चावल ले रहे हैं, वहाँ 335 रुपये किलो मिलते हैं।
क्या बात है।
तो ये चीज़ें जो है ना, ये कंपेयर करती हैं कि आपकी इकॉनमी और आपकी ग्रोथ जो है किस तरफ जा रही है।
घर में घुसकर मार डाला है, घर में घुसकर मार दिया गया है। किसको मारा गया है, किसको कत्ल किया गया है, उसका नाम है आमिर सरफराज उर्फ तांबा। अब आमिर सरफराज उर्फ तांबा कौन था, जब ये कहानी सामने आती है तो पता ये चला है कि ये कत्ल इसलिए बहुत अहम है क्योंकि इसके पीछे एक लंबी दास्तान है और वो दास्तान है सरबजीत सिंह की। वो भारतीय शहरी जो कि पाकिस्तान का कैदी था, पाकिस्तान के जेल में 22 इयर्स गुजारे सरबजीत सिंह ने। और सरबजीत सिंह के मुबैना कातिल को, जिसको के सेशन अदालत ने बरी कर दिया था, आमिर सरफराज उर्फ तांबा को कत्ल कर दिया गया है उसके घर में घुसकर। अब ये किसने मारा है और घर में घुसकर कौन कत्ल कर रहा है, ये बहुत सारी कहानियाँ आपको पता है कि कई सालों से चल रही हैं, इसके ऊपर तो बहुत कुछ ऐसा चलता रहा पाकिस्तान और इंडिया के बीच, जिसमें कहा जाता रहा कि घर में घुस कर मारेंगे। तो मैं ये नहीं कह रही कि ये घर में घुस कर मारेंगे वाला है सिलसिला। ये जो मैंने दो मरतबा बोला कि घर में घुस कर मार डाला गया, तो ये कहा है आज न्यूज़ ने। आज न्यूज़ में जो पब्लिश हुआ है मैं आपको वो बता रही हूँ। आमिर सरफराज उर्फ तांबा जो है वो कहा जाता है कि मुबैना तौर पर उसका ताल्लुक हाफिज सईद ग्रुप से है, कुछ ऐसी तंजीमों से है, दहशतगर्द तंजीमों से, जिहादी तंजीमों से। लेकिन जो इसकी डिटेल पब्लिश हुई है कि कैसे ये कत्ल हुआ, तो देखिए पाकिस्तान में कई एक कत्ल ऐसे हो रहे हैं कि वो गलियों में, चौराहों पर, उनके घरों के सामने कत्ल कर दिया जाता है लोगों को, चलते फिरते। कभी कोई दूध लेकर घर आ रहा होता है, कभी कोई कुछ लेकर घर से बाहर जा रहा होता है, कभी कोई चौक में खड़ा होता है, कभी कोई सड़क पर अपने दोस्त के साथ मोटरसाइकिल पे जा रहा होता है, उसको मार डाला जाता है।
भाई बहुत ज़्यादा इंडियन है उधर।
इंडियन है। तो मेरा क्वेश्चन ये है कि इंडियंस की ज़्यादा रिस्पेक्ट है या पाकिस्तानियों की ज़्यादा रिस्पेक्ट है?
मैंने जो देखा है वो तो इंडियन की ज़्यादा रिस्पेक्ट है।
उसकी क्या वजह है? वो तो कंट्री भी इस्लामिक वो जो है वो कंट्री है दुबई।
भाई उसकी वजह ये है कि जो हमारी कंट्री के लोग हैं ना, वो जाके काम को तरजीह नहीं देते। जो उधर के लोग हैं ना, वो काम को पहले रखते हैं और सीधा चलते हैं।
अब फ़ॉरेन में मेरे कज़न होते हैं, वो बताते हैं कि यार अगर उधर इंडियन इंडियन मिल जाए ना तो वो उसकी पूरे उसको यानी कि करेंगे, सपोर्ट करेंगे, रिस्पेक्ट करेंगे।
रिस्पेक्ट
अगर पाकिस्तानी एक पाकिस्तानी करेगा ना, अगर दो पाकिस्तानी एक जगह पे जॉब कर रहे हैं ना, तो वो दूसरे को आगे नहीं आने देगा। मेन रीज़न ये है, वो उसकी लेग पुलिंग करेंगे।
ठीक है। और अगर इंडियन
इंडियन इंडियन अपने इंडियन को सपोर्ट करेगा फ़ॉरेन में।
इंडिया और पाकिस्तान का पहले नंबर पर कंपैरिजन बनता नहीं है, ठीक है। दूसरे नंबर पे जो उसकी वजह ये है कि यार हमारा उनके जो मजहबी लिहाज से हम हैं और उस सियासी लिहाज से जो हमारा मोराल है उनसे बुलंद है,
क्यों, उसकी क्या वजह? अच्छा, हमारा मजहबी और सियासी उनसे बुलंद है, फिर भी हमारी रिस्पेक्ट पूरी दुनिया में नहीं है।
उनसे बुलंद है, बुलंद है। हाँ, रिस्पेक्ट क्यों नहीं हो रही? जिन लोगों मिनिस्टर्स का आपने नाम लिया, जिनको गालियाँ पड़ती हैं, उन लोगों ने अपने मफादात की खातिर पाकिस्तान को दाव पे लगाया, इसके स्टेक।
इंडिया वाले वो उनमें हर चीज़ पाई जाती है, ईमानदारी हर बात उनमें पाई जाती है, बस वो कलमा गो नहीं है।
ठीक है, वो तो देखें, वो हर एक अपना मजहब है, हम मजहब पे बात ही नहीं करते।
हर एक का एक मज़हब पे बात नहीं करते, लिहाजा वो सबसे बेहतर इस वजह से हैं।
वो उनकी
वो किसी से दो नंबर ही नहीं करते, ड्यूटी ड्यूटी टाइम पर करते हैं, ठीक है, आगे से आगे जा रहे हैं।
कि वो ड्यूटी टाइम पे करते हैं, इसलिए आगे से आगे जाते हैं।
तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। और जैसा कि इस वीडियो के अंदर आपने देखा है, दोनों प्रकार की खबरें आपने यहाँ पर सुनी है। जो पहली खबर है वो तो यहाँ पर मोदी सरकार को लेकर बातचीत की जा रही है कि किस प्रकार से भारत के अंदर मोदी सरकार इनिशिएटिव ले रही है, रिन्यूएबल एनर्जी को लेकर, इंफ्रास्ट्रक्चर को लेकर किस प्रकार से काम किया जा रहा है यहाँ पर, उसको लेकर बातचीत की जा रही है कि ऐसा पाकिस्तान के अंदर तो कोई नेता सोच भी नहीं सकता है जिस प्रकार के काम मोदी सरकार भारत के अंदर कर रही है। दूसरी खबर जो पाकिस्तान की जो पत्रकार है आलिया शाह, वो यहाँ पर बता रही हैं कि पाकिस्तान की जेल में सरबजीत सिंह जो बंद थे और जेल के अंदर ही उनकी हत्या कर दी गई थी, जिस शख्स के द्वारा उस शख्स को जो है ना उसके बाद अदालत ने बेल भी दे दी, वो अपने घर पर रह रहा था। लेकिन अब खबर आ रही है कि उसको कुछ अज्ञात हमलावरों ने जो है ना उसके घर में जाकर जो है ना उसको गोली मार दी है, उसको ठोक दिया गया है। तो ये दोनों प्रकार की खबरें आपने इस वीडियो के अंदर सुनी है जिसके ऊपर पाकिस्तान की मीडिया में बातचीत की जा रही है। तो I hope कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। हम मिलेंगे अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।